चीज़ें हैं जो आपको अपने गाभिन पशु को कभी नहीं खिलानी चाहिए, वो कौन कौन सी है आज के इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं। तो नंबर 1 बात यह है कि आप जो भी गर्म तासीर की चीज़ें हैं, आप खुद समझदार हैं, समझ सकते हैं कि गर्म तासीर की कौन कौन सी है, ठंडी तासीर की कौन कौन सी है। तो 15 ऐसी गर्म तासीर की चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूं जो जनरली हम पशुओं को देते हैं। ऐसा नहीं कि जो कभी देते ही नहीं है उनके नाम मैं बताऊंगा, नहीं, जनरली हम पशुओं को देते हैं उन्हीं 15 चीज़ों को मैंने लिया है जो आप गाभिन को कभी ना दें। नंबर 1 पर आप देख रहे हैं पैनल पर, और वो है बाजरा। बाजरा जो कि गर्म तासीर का एक अनाज है और इसे हमें किसी भी सूरत में दाना मिश्रण में मिक्स नहीं करना है जब पशु गाभिन हो जाए तो, ये ध्यान रखें। नंबर 2 पे मैंने लिया है काली जीरी, जो कि एक औषधीय पौधा है और उसको हम यूज़ करते हैं। काली जीरी कुछ इस तरीके से होती है और इसे हम यूज़ करते हैं पेट के कीड़े मारने के लिए, लेकिन ये ध्यान रहे कि गाभिन में आपको ये नहीं देनी है, ये ध्यान रखना। थर्ड जो है वो लहसुन। लहसुन इंस्टेंट गर्मी के लिए, दूध बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा है, लेकिन हमें गाभिन को किसी भी सूरत में नहीं देना है। इन तीनों चीज़ों के बारे में आप ध्यान रखें कि गाभिन को ये आपको बिल्कुल भी नहीं देनी। इसके बाद कुछ चीज़ें ऐसी है जो कभी कभार दी जाती है, लेकिन गर्म तासीर की है, इसलिए जहां तक हो सके आपको गाभिन को नहीं देना है। उनमें है हल्दी और गुड़। हल्दी और गुड़ सर्दी के मौसम में ज़रूर दिए जा सकते हैं, बाकी गाभिन के लिए ये भी प्रतिबंधित है। क्यों? क्योंकि गर्म तासीर के हैं। तो जिस गाय भैंस को ऑलरेडी गर्मी की शिकायत है उन्हें ये किसी भी सूरत में नहीं दिया जाता। पहले से अगर गाय भैंस एकदम से ठीक है, शीतल स्वभाव, शीतल अंदर माहौल है, गर्मी ज़्यादा नहीं है, तो उस कंडीशन में हम इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन गाभिन के लिए आप जहाँ तक हो सके ना करें तो भी अच्छा है। इसके अलावा सौंठ, सौंठ कह दें जो कि सूखा हुआ रूप होता है, इसी का गीला रूप होता है जिसे हम अदरक बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसे? हम बोलते हैं अदरक। तो चाहे सौंठ कह दें या अदरक कह दें, सौंठ सूखा है, अदरक गीला रूप है, तो ये आपको किसी भी सूरत में नहीं देनी है क्योंकि ये भी गर्म तासीर की है, इसलिए ध्यान रखें आपको ये भी नहीं देना है। नेक्स्ट जो चीज़ आती है वो चीज़ आती है अजवाइन। आपको पता है इसे बच्चेदानी की सफाई के लिए यूज़ किया जाता है, इसलिए कभी भी आपको अजवाइन जो है उसको भी हटा देना है, अजवाइन को भी नहीं देना है। इसके बाद आता है नंबर जीरा। जीरा जो कि हम तड़का वगैरह लगाने के काम में लेते हैं, लेकिन अक्सर इसका इस्तेमाल पशुओं को देने में किया जाता है, तो जीरे का भी ध्यान रखें, आपको किसी भी सूरत में गाभिन को जीरा नहीं देना है। इसके बाद नेक्स्ट जो है वो आता है तिल।
तिल चाहे तिल के बीज है, चाहे उसकी कच्चर है, मतलब अध कचरा किया हुआ, या फिर उसका तेल है, किसी भी सूरत में ये तीनों ही चीज़ें गर्म रहती है, इसलिए आप प्लीज़ गाभिन को ना दें। हाँ, तिल की खल जो होती है उसमें थोड़ी तासीर गर्म की नहीं रहती, हालांकि है वो गर्म, लेकिन इतनी तासीर नहीं रहती क्योंकि उसमें से तेल निकल जाता है। इसलिए खल अगर मान लीजिए नहीं मिल रही है दूसरी तो आप दे सकते हैं, लेकिन जहां तक हो सके आप तिल के कोई भी प्रोडक्ट अपनी गाभिन पशुओं को ना दें तो ही अच्छा है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम चलें तो नेक्स्ट जो चीज़ आती है वो है काली मिर्च, ब्लैक पेपर। काली मिर्च भी गर्म तासीर की है, तो प्लीज़ आप कोई भी नुस्खा दे रहे हैं या कोई भी चीज़ बताई जा रही है उस समय ये ध्यान दें कि काली मिर्च को हमें नहीं देना है। इसके बाद अगला नंबर ग्वारपाठा का आता है, एलोवेरा, जो कि हम अक्सर औषधीय पौधे के रूप में काम में लेते हैं। इसका गुदा जो कि पत्तियों से निकलता है उसे काम में लिया जाता है, लेकिन गाभिन के लिए आपको नहीं लेना है क्योंकि इसकी तासीर भी गर्म है। इसके बाद नेक्स्ट जो नंबर आया है वो जायफल। आपको पता है जायफल हम पशु को गर्मी में लाने के लिए काम में लेते हैं, तो प्लीज़ जायफल का इस्तेमाल भी आप जहाँ तक हो सके गाभिन पे तो बिल्कुल करना ही नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट जो तीन चीज़ें हैं, इसके बाद की जो तीन चीज़ें आएगी उनमें तीन चीज़ों में आती है पहली चीज़ खजूर, पिंड खजूर जी भी जिसे बोलते हैं, सर्दी के मौसम में शरीर के तापमान को बनाए रखने के लिए हम देते हैं, तो आपको ये भी नहीं देना है, ध्यान रखना। इसके बाद तारा मीरा, तारा मीरा बहुत ज़्यादा चर्चा में है, जो है तो सरसों के कुल का ही एक पौधा है जिसके बीज हम काम में लेते हैं। तारा मीरा दूध बढ़ाने के लिए बहुत ही शानदार है, पशु को मोटा करने के लिए, लेकिन प्लीज़ ध्यान दें, तारा मीरा हो चाहे सरसों हो, दोनों और इनके प्रोडक्ट जो भी होते हैं वो हमेशा ही गर्म तासीर के ही होते हैं, इसलिए जहाँ तक हो सके गाभिन में आप इन चीज़ों को अवॉइड ही करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। यानी अब मैंने जो आपको 15 चीज़ें बताई है, इनमें से कुछ चीज़ें ऐसी है जो कई कबार दी जाती है, जैसे सरसों का तेल है। सरसों का तेल जब भी डिलीवरी टाइम नज़दीक आता है उस समय हम पशु को देते हैं। कई भाई जो है वो गुड़ जिसकी तासीर गर्म है लेकिन उसको भिगो करके दूध बढ़ाने के लिए अपने 2-4 महीने की गाभिन जो गाय भैंसे हैं उनको देते हैं, तो ये अपवाद स्वरूप है, लेकिन जहां तक हो सके नहीं देना चाहिए। बाकी ये जितनी भी चीज़ें हैं आप खुद देख लीजिएगा कि गर्म तासीर की चीज़ किसी भी सूरत में हमारे गाभिन पशु को नहीं लगनी चाहिए।
एक्चुअली कई जो चीज़ें हैं जो और भी है, ये ज़रूरी नहीं है कि ये 15 ही है, ये 15 चीज़ें हमने इस वीडियो में ली है। बाकी आप अपने अनुभव से देख लेना कि तासीर किसकी गर्म है, गर्म तासीर की चीज़ को हमें गाभिन को नहीं देना है। इसके अलावा इसमें विशेष ध्यान ये रखना है कि कम से कम जब भी गाय भैंस गाभिन होती है उसके 1 महीने बाद तक तो इनको बिल्कुल भी नहीं देना है। यानी ये जो चीज़ें मैंने जितनी भी बताई है 15 चीज़ें, जब भी पशु गाभिन हो जाता है उसके 1 महीने तक हमें पूरा ध्यान रखना है, किसी भी सूरत में नहीं देना है। इसके अलावा मान लीजिए कि मौसम सर्दी का है, भाई पहले महीने में तो हम किसी भी सूरत में नहीं देंगे, लेकिन मान लीजिए कि मौसम सर्दी का है तो सर्दी के मौसम को देखते हुए हम कई बार थोड़ा बहुत गुड़, थोड़ा बहुत तारा मीरा, थोड़ा बहुत सरसों, थोड़ा बहुत हल्दी, ये कुछ चीज़ें हैं जो इसमें भी ली हुई है, लेकिन वो थोड़ी थोड़ी करके, और सर्दी के मौसम में, क्योंकि सर्दी का मौसम जब जाड़ा होता है, बहुत ज़्यादा ठंड होती है, उस समय पशु के शरीर को जो है टेम्परेचर है, टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए ज़रूरत होती है ज़्यादा एनर्जी की, ज़रूरत होती है थोड़ी गर्मी की। तो उस गर्मी को बनाए रखने के लिए ज़रूरत पड़ेगी ऐसे प्रोडक्ट की। तो सर्दी के मौसम में जब भी कोई गाय भैंस गाभिन है तो उस अवस्था में कुछ एक कंडीशन को ध्यान में रखते हुए हम दे सकते हैं, ऐसा नहीं कि ज़्यादा देने लग जाए, नहीं, इनकी सीमित मात्रा ही इस कंडीशन में दी जाती है, तो विशेष तौर से ध्यान रखें। इसके अलावा जो भी दवाएं दे रहे हैं, मान लीजिए डिवॉर्मिंग की दवा दे रहे हैं, कोई वैक्सीनेशन कर रहे हैं, या कोई अन्य दवा दे रहे हैं, या कोई भी ऐसा प्रोडक्ट आप इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उससे पहले आप प्लीज़ ध्यान दें, अपने नज़दीकी पशु चिकित्सक से सलाह ले लें कि ये मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसकी तासीर क्या है। अगर आपको उसकी तासीर पता है तो आप दे सकते हैं, अगर नहीं पता है तो नज़दीकी पशु चिकित्सक से पूछ करके और फिर देना है, ऐसे नहीं देना है।
स्काईलार्क पशु आहार, संपूर्ण पोषण, दूध की बहार। स्काईलार्क का वादा, सेहत और लाभ सबसे ज्यादा। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।